नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, रीट लेवल फ़र्स्ट की कल कट ऑफ़ जारी कर दी गई है और जो वेटिंग लिस्ट है वो नियुक्ति प्रक्रिया के बाद में जारी होगी। तो इस वीडियो में आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ। तो जानकारी शुरू करें उससे पहले आपसे निवेदन है कि कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो दोस्तों, जिन अभ्यर्थियों का चयन हुआ है उनको हार्दिक शुभकामनाएँ। तो बात करते हैं महत्वपूर्ण जानकारी की। तो इस वीडियो में बात करेंगे कि कौन से डॉक्यूमेंट आपको तैयार रखने हैं। अगर आपका चयन हुआ है तो आपको ये डॉक्यूमेंट तैयार रखनी है। आप देख सकते हैं मूल आवेदन पत्र, घोषणा पत्र, शपथ पत्र, सेकेंडरी यानी दसवीं की अंक तालिका की प्रमाणित प्रति, बारहवीं की अंक तालिका की प्रमाणित प्रति, स्नातक या स्नातक कर रखी है तो स्नातक की, बीएसटीसी की जो समकक्ष की अंक तालिका की प्रमाणित प्रति, मूल निवास प्रमाण पत्र की प्रमाणित प्रति, जाति प्रमाण पत्र, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित क्षेत्र जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग की प्रमाणित प्रति। यहाँ पे नोट भी दिया हुआ है, अन्य पिछड़ा वर्ग व अति पिछड़ा वर्ग के लिए वैध अवधि का प्रमाण पत्र हो, शारीरिक विकलांगता प्रमाण पत्र, विधवा की स्थिति में स्वयं का शपथ पत्र और पति की मृत्यु का प्रमाण पत्र, पुनर्विवाह नहीं किया है का शपथ पत्र भी, तलाकशुदा होने पर न्यायालय निर्णय डिग्री के प्रमाणित प्रति और पुनर्विवाह नहीं किया है का शपथ पत्र, रीट 2011 का प्रमाण पत्र 12, 15 और 17। तो आपने जो भी लगाया था वो इसमें से आपको पेश करना होगा। तो देख सकते हैं आप ये ये डॉक इन डॉक्यूमेंट्स की आपको ज़रूरत पड़ेगी। धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।